दोस्तों, अगर आप भी जो है intraday Trading करना चाहते हैं लेकिन आपको ये नहीं पता है कि मार्केट ये कितने बजे खुलता है और कितने बजे से खुला रहता है, सिर्फ आपको इतना पता है कि इंट्राडे जो trading होता है वो एक दिन का होता है, यानी आज ही खरीदो और आज ही बेचो, लेकिन आपको ये समय नहीं पता कि कितने बजे मार्केट खुलता है और कितने बजे तक मार्केट खुला रहता है, ठीक है। और आपको कितने समय में जो intraday Trading के लिए बाय करना चाहिए और कितने समय में इसको सेल करना चाहिए ताकि आप जो लॉसेस में ना पड़े, ठीक है। तो वीडियो में एंड तक बने रहना है और चैनल पर नए तो चैनल को नीचे सब्सक्राइब कर लेना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, हम आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आज के समय में जो है ना, जो भी शेयर मार्केट में आना चाहता है या तो जो भी आए हैं उनको सबसे पहले तो यही लगा रहा था कि हमको trading करना है और वो trading कौन, intraday Trading करना है, यानी स्टॉक्स को आज ही खरीदना है और आज ही बेचना है। लेकिन उनको ये नहीं पता है कि मार्केट कितने बजे खुलता है और कितने बजे तक बंद रहता है और आपको कब बाय करना चाहिए और कब आपको सेल करना चाहिए, जिससे कि आप जो है लॉसेस में ना पड़े और प्रॉफिट हो रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो बात आता है कि जो भी सप्ताह में दिन होता है, यानी सात दिन होता है, सातों दिन मार्केट खुला नहीं रहता है, ठीक है। यानी सोमवार से शुक्रवार तक मार्केट खुला रहता है और जो रोज का जो टाइम है मार्केट खुलने का, नौ बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के तीन साढ़े तीन बजे तक मार्केट खुला रहता है। यानी इस दोनों की इस टाइम के बीच में जो है आप intraday Trading कर सकते हैं। और trading जो है शेयर को बाय करने का बेस्ट टाइम है दस बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के दो बजकर तीस मिनट तक। ये टाइम मैं आपको इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि जो है मार्केट साढ़े नौ बजे यानी सवा नौ बजे खुल जाता है, यानी नौ पंद्रह पे खुल जाता है। आप चाहे तो उसी समय से आप trading कर सकते हैं, यानी intraday Trading कर सकते हैं। लेकिन जब आप दस पंद्रह से आप trading करना स्टार्ट करेंगे इंट्राडे में, तो यानी दस बजे से दस पंद्रह के बीच में जो है ना मार्केट का उतार चढ़ाव काफ़ी कम हो जाता है, ठीक है, ताकि आपको अच्छा से पता चल जाएगा। तो इसलिए आपको जो है मार्केट जब भी आप यहाँ पे intraday Trading करें तो दस पंद्रह से लेकर के ढाई बजे के बीच में trading करें, इसके बीच में आपको अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट होगा, ठीक है। चाहे तो आप सवा नौ बजे से भी कर सकते हैं। और मार्केट जो है डेली खुला नहीं रहता है, साप्ताहिक छुट्टी जो आता है उसको छोड़ दीजिए, यानी सप्ताह में जो संडे वगैरह छुट्टी आता है उसको छोड़ दीजिए। सोमवार से लेकर के शुक्रवार तक मार्केट खुला रहता है और उसका टाइम है नौ पंद्रह से लेकर के साढ़े तीन बजे तक मार्केट खुला हुआ रहता है। तो अगर आपको इंट्राडे में trading करना है तो आप, मैं जो टाइम बता रहा हूँ, सजेस्ट कर रहा हूँ, दस पंद्रह से लेकर ढाई बजे के बीच में आपको यहाँ पे trading करना है, ठीक है। वैसे आपका मर्जी, आपका पैसा है, आप जितना भी बजे trading करना चाहते हो वो कर सकते हैं, लेकिन मेरा माने तो दस पंद्रह से लेकर के ढाई बजे के बीच में अगर trading करते हैं तो इसमें आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होगा और मार्केट में उतार चढ़ाव भी कम रहता है, यानी दस से लेकर के दस पंद्रह के बीच में मार्केट में उतार चढ़ाव कम रहता है, ठीक है। बाकी आप लोग को समझ में आ गया होगा, कुछ डाउट है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।